आर्टिफिशल इंटेलिजेंस क्या है? एक मिनट, एक मिनट, गूगल, तुम आर्टिफिशल इंटेलिजेंस हो गया? जी हाँ, मेरे पास जो भी समझदारी है, वह हिसानों की बनाई हुई है. देखा? आर्टिफिशल इंटेलिजेंस का नाम सुनते ही, जो पहली चीज हम सबके दिमाग में आती है, वो हैं रोबोट्स. पर ये आर्टिफिशल इंटेलिजेंस सिर्फ रोबोट्स में ही नहीं, बलकि हमारी रोजमरा की जिंदगी में भी घुश चुकी है. चाहे Google Maps का हमें कम ट्राफिक वाला रास्ता बताना हो, Google Assistant का हमारे अलग-अलग सवालों का जवाब देना हो, गाडियों का बिना ड्राइवर खुद बखुद चलना हो, या फिर Amazon का हमारी पसंद के हिसाब से हमें कपड़े दिखाना हो. ये सब Artificial Intelligence का ही कमाल है. Artificial Intelligence यानि ऐसी Intelligence, ऐसी बुद्धी जो इनसान द्वारा बनाई गई है. तो जैसे हमारे अंदर एक Intelligence एक बुद्धी होती है, जो हमें नए-नए चीज़े समझने, सीखने और परेशानियों में उनका हल निकालने में मदद करती हैं, उसी तरीके से मश सके और इन सब चीज़ों से बहुत कुछ सीख भी सके. Artificial Intelligence जिसे शौर्ट में AI भी कहा जाता है, ऐसी फील्ड है जिसमें प्रोग्रामर्स कुछ ऐसे सौफ्ट्वेर बनाते हैं, जिनने अगर किसी मशीन में डाला जाए, तो उस मशीन से हम कोई भी काम करवा सकते हैं. और फिर क्या करना है, क्या नहीं करना है, ये भी खुदी डिसाइड करती हैं. अब सोफिया को तो आपने देखा ही होगा, जो एक इनसान जैसी दिखने वाली रोबॉट है, और जो इनसानों की ही तरह अलग-अलग expressions के साथ बात कर सकती है. होंग कॉंग में बनी ये robot भी Artificial Intelligence का ही इस्तेमाल करती है. इस रोबॉट को इस तरह बनाया गया है कि ये हमारे face के expressions, हातों का हिलना, ये सब देखकर हमारी feelings भी समझ सकती है, और उस पे अलग-अलग प्रतिक्रिया भी दे सकती है. साथ ही साथ, अलग-अलग लोगों से मिलके, अलग-अलग जगा जाके, ये robot स चलने वाली गाडियां, उनके बारे में भी आपने सुना ही होगा. ऐसी टैक्सी, जो बिना ड्राइवर के, खुद बखुद चल सकती है, अमेरिका के कुछ शहरों में चल भी रही है, और इन में भी AI software डाला जाता है, जो चलते-चलते डेटा इखटा कर-कर के, सीखता भी जाता है, और अलग-अलग situations में decisions भी ले पाता है, इन machines को intelligent बनाने के लिए, इन्हें data दिखा दिखा कर सिखाना पड़ता है, ये machines डेटा से ही सीखती हैं, जिसके लिए programmers, program बनाते हैं, coding करते हैं, और उस तरीके से इन machines को सिखाते रहते हैं, फिर आखिर में इन machines को बाहर test क किया जाता है, और इस test के द्वारा भी ये सीखती जाती हैं, ये machines इनसान जितनी intelligent बन पाए या नहीं, लेकिन इनसानों द्वारा होने वाले कई कामों को ये असानी से कर सकती हैं, अभी से ही हमारे आसपास कितनी सारी चीजों में artificial intelligence का इस्तेमाल हो रहा है, तो सोच के धीरे धीरे दुनिया कितनी बदल जाएगे, हम बीना driver की गाड़ी में बैठे होंगे, समान खरीते समय कोई दुकानदार तो होगा नहीं, पैसे खुद बखुद कर जाएगे, जगा जगा offices, factories में robots काम कर रहे होंगे, और घर पे delivery भी drone से होगी एक मिनिट, आपको डर तो नहीं लग रहा कि आपकी नौकरी शिन जाएगी? ये सवाल भी कई सारे लोगों की चर्चा का विशे बन चुका है, कि अगर सारा काम machines करेंगी, तो फिर हम क्या करेंगे? और इस पे लोगों के मन में दोनों ही तरह के विचार आ रहे हैं ये बात तो है ही कि वो सारे काम जिसमें दिमाग का इस्तिमाल कम होगा, जो काम machine बिना किसी थकान और गल्ती के जादा अच्छे से कर पाएगी, वो नौकरियां खतम हो ही जाएगी लेकिन साथ ही साथ कुछ experts का ये भी कहना है कि AI के आने से बहुत सारी नई जॉब्स भी खुल जाएंगी ये जो machines होगी इनको बनाना, repair करना, नए-ने codes लिखना, वगएरा वगएरा बाकी असल में कहानी किस तरफ मोड लेगी, ये तो समय ही बताएगा विसे आपको क्या लगता है, कि कैसा होगा हमारा future, artificial intelligence के साथ मुझे comment करके जरूर बताना तो आज का ये question आपका question था, ये question पूछा था सरोज आकाश ने और सरोज आपको आपके सवाल का जवाब मिला की नहीं, आपको मुझे comment करके जरूर बताना है और बाकी सारे लोगों को भी बताना है कि उनको वीडियो अच्छा लगा की नहीं लगा वो share करेंगे की नहीं करेंगे share तो करोगे, like तो करोगे, subscribe तो करोगे, गंटी तो दबाओगे अगर नहीं किया है और इसी तरह की वीडियोज देखते रहने के लिए देखते रहे ही आज का परेश्ण मैं मिलती हूँ आपको अगले हाफ से एक नहीं मज़दार प्रेश्ण के साथ और गूगल क्या हाल चाल जान लो, पचान लो, कुछ करके दिखाओ मैं गाने क्यों गाने लग जाते हूँ ये नहीं ऐसा शो, ये नहीं ऐसा शो की मैं गाऊं इस पे गाने हो मेरे बानी जाते जाते मुझे पे कर गया काम कर ले ताकि वो नहीं नहीं चीज़े खुद से सीख सकें नहीं चीज़े देख सकें उसको उसके बारे में सोच सकें उसके बारे में पता नहीं क्या कर सकें और आगे के सेंटेंस क्या था पता नहीं क्या कर सकें